karwa chauth का व्रत महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए रखती हैं, ये बात तो सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस व्रत को करने के पीछे कहानी क्या है? बहुत समय पहले karwa नाम की एक महिला अपने पति के साथ कपड़े धोने का काम किया करती थी। एक बार नदी किनारे karwa अपने पति के साथ कपड़े धो रही थी, तभी karwa के पति का पैर एक मगरमच्छ ने पकड़ लिया। अपने पति को मौत के मुंह में जाते देख karwa ने यमराज से उसे बचाने की गुहार लगाई। यमराज ने karwa की करुण पुकार सुनकर उसके पति को मगरमच्छ के चंगुल से छुड़ाया। karwa यमराज की आवभगत करने अपने घर लेकर गई। इस दौरान karwa ने दिन भर ना तो कुछ खाया और न ही पिया, जिससे उसका पूरे दिन का व्रत हो गया। इससे खुश होकर यमराज ने karwa के सुहाग को दीर्घायु होने का वरदान दिया और कहा कि जो भी महिला इस दिन उपवास रखेगी उसके पति की आयु लंबी होगी। इसके बाद से हर वर्ष karwa chauth के दिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए karwa chauth का व्रत रखती हैं।